हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग बेटा, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल skosalia education में। और बेटा आज हम कर रहे हैं हमारी फोर्थ क्लास के मैथ्स का second chapter long and short, यानी कि लंबा और छोटा। तो देखो यहाँ पे हमें पिक्चर दिखाई दे रही है, इसमें डॉट्स बने हुए हैं और ये कह रहा है कि how far apart are the dots, कि ये डॉट एक दूसरे से कितनी दूर पे हैं। तो पहले तो तुम्हें इमेजिनेशन करना, यही कह रहा है कि guess the distance between two dots, हर एक दो, दो डॉट्स के बीच की डिस्टेंस कितनी है वो तुम्हें अंदाज़ा लगाना है, अंदाजे से लिखना है और फिर उसको गैस मापना है कि अपने स्केल से मापना है कि कितनी है, और फिर उसको लिखना है कि तुमने जो अंदाज़ा लगाया था वो सही है या नहीं है। तो बेटा ये कुछ डॉट्स का यहाँ पे पैमाना हम माप लेते हैं, ओ डी के बीच की डिस्टेंस, डी आई की, ओ बी की, मैं थोड़ी बहुत लिख रही हूँ, तुम्हें सभी को करना है, ठीक है। अब आगे कह रहा है which two dots do you think are farthest to each other, कह रहा है कि कौन सी डॉट जो दूसरे एक दूसरे से सबसे ज़्यादा है उन डॉट्स का तुम्हें नाम लिखना है। तो कौन सी है बेटा, मेरे हिसाब से सबसे दूर है ओ और एम होगा, है ना, लंबाई में सबसे दूर हैं ये, तो ये ओ और जो एम है ये एक दूसरे से सबसे दूर है, और नज़दीक ओ और डी हैं, ये सबसे आपस में नज़दीक हैं, ठीक है। आगे है the shorter line. Akbar was famous king, he had a smart minister called Birbal. Once Akbar gave him a difficult question, he drew a line on the floor. कह रहा है कि अकबर राजा था और उसका मंत्री बीरबल, ये तो तुम सबको पता है ना। तो एक बार बीरबल अकबर ने बीरबल को एक बहुत ही कठिन सा क्वेश्चन दिया कि उसका आंसर बताओ। क्या क्वेश्चन क्या था कि उसने एक लाइन खींची और उससे कहा कि इस लाइन को छोटी करो बिना मिटाए, इसको मिटाना नहीं है लेकिन इसको छोटा कर दो। तो बीरबल तो और भी ज़्यादा चतुर था ना, तो देखो ये दो लाइनें खींची हुई हैं, बीरबल ने उससे लंबी लाइन खींच दी और वो लाइन छोटी हो गई। तो अब कह रहा है कि look at the picture explain, कैसे, तो बड़ी खींच दी ना उसने इसलिए वो छोटी हो गई। तो अब ये कह रहा है कि तुम भी ऐसा कुछ करो कि बीरबल से ज़्यादा स्मार्ट हो जाओ और बीरबल की लाइन को छोटी कर दो। तुम्हें भी इरेज नहीं करना है तो क्या करोगे बेटा, हम बीरबल की जो लाइन है उससे भी लंबा खींच देंगे, तो वो अपनी लाइन इसकी बीरबल की छोटी हो जाएगी, है ना, कर सकते हो ना। हाँ, अब आगे अपने पास है ट्राई दिस. इसी तरह क्या और भी तुम्हें आगे अभ्यास करने के लिए दे रहा है, ये करने हैं। तो make her right arm one centimetre long than the left arm. अब ये कह रहा है कि ये जो पिक्चर में बाजू दिखा रखी है यानी इसको एक सेंटीमीटर लंबा करना है राइट आर्म को लेफ्ट की बजाय, तो इसको और आगे बढ़ा देना है, ठीक है।
इसी तरह से आगे कप बना रखा है, तो इस कप को कह रहा है कि draw a cup 1 centimetre shorter than the cup. इस कप की लंबाई को हम माप लेंगे और उससे 1 सेंटीमीटर छोटा कप यहाँ पे बना देंगे, तो ये बड़ा हो जाएगा, वो छोटा हो जाएगा, है ना। इसी तरह से draw a broom half as long as the broom. जितनी लंबी ये झाड़ू है ना, इस झाड़ू का आधी लंबाई जितनी एक झाड़ू हम और यहाँ पे बना लेते हैं, तो ये झाड़ू से वो छोटी हो जाएगी, ठीक है। Draw another hair of double of the length. देखो ये पिक्चर दिख रही है, इसमें एक बाल दिख रहा है ना, और हमें क्या करना है कि इससे दुगना लंबा, तो इसकी लंबाई है उस लंबाई से दुगना, अगर इसकी लंबाई है हमारी 1 सेंटीमीटर तो उसको 2 सेंटीमीटर लंबा बाल आगे बढ़ा देंगे, तो ये अपना उससे डबल हो जाएगा, ठीक है। आगे है how tall have you grown. भाई हम सभी बढ़ रहे हैं ना, लंबाई तो हमारी बढ़ती ही है। तो कह रहा है कि do you remember that in class third you measured your height, कि क्या तुम्हें पता है कि तुमने कभी तीसरी क्लास में अपनी हाइट मापी है? तो बेटा मापते ही हैं, स्कूल में भी मापते हैं हम, है ना। मापी है तो यस लिख देंगे, हाँ भाई मापी है, कितनी थी ये भी पता है। Do you think you have grown taller, और तुम्हें पता है क्या तुम अब कुछ लंबे हुए हो? तो बेटा हमने जब मापी होगी 6 महीने पहले, तो अब फोर्थ में आ गए हैं, तो कुछ लंबाई तुम्हारी बढ़ी है ना, हाँ तो यहाँ लिख देंगे यस, हाँ बढ़ी है। हाउ मच, कितनी बढ़ी है, ये सबकी अलग-अलग होगी, ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे मैं लिखूंगी वही होगा, जिसकी जितनी बड़ी है वो लिख देगा। मैंने यहाँ पे लिखी है 3 centimetre. Have your friends also grown taller, क्या तुम्हारे फ्रेंड्स भी लंबे हुए हैं? तो बेटा तुम जब लंबे हुए हो, तुम्हारी लंबाई बढ़ी है तो फ्रेंड्स की भी बढ़ी है, है ना। तो yes. Find out and fill the table below. नीचे अपने फ्रेंड्स के तुम्हें नाम लिखने हैं और यहाँ पे लिखना है last year's height in centimetre की पिछले साल उनकी सेंटीमीटर में कितनी थी, इस साल कितनी है और उनमें कितनी बढ़ोतरी हुई है, ये तुम्हें लिखना है। तो यहाँ पे मैंने 2 की लिख दी है, अंश और निशा की, बाकी नीचे के तुम लिखोगे, ठीक है। अपने दोस्त की लंबाई का पता करोगे और लिखोगे। अब है Jhumpa once read a list of the tallest people in the world. कह रहा है कि झुम्पा ने एक बार संसार के सबसे लंबे आदमियों की लिस्ट में पढ़ा था। क्या पढ़ा था? One of them was 272 centimetre long. उनमें से एक 272 सेंटीमीटर लंबा था। That is just double of Jhumpa's height, जो कि झुम्पा की हाइट का दुगना था। तो how tall is Jhumpa, Jhumpa कितनी लंबी है? भाई दो सौ बहत्तर है वो उसका डबल है, तो अगर हम इसका आधा कर दें, दो से इसको डिवाइड कर लें तो झुम्पा की लंबाई आ जाएँगी, क्योंकि तभी तो डबल होता है कि उसको दो से गुणा करें तब तो दो सौ बहत्तर हो गया। और अब हम दो सौ बहत्तर को दो से भाग कर देंगे, डिवाइड कर देंगे तो झुम्पा की लंबाई आ जाएगी। और दो सौ बहत्तर को दो से भाग करने पे हमारे पास आया है एक सौ छत्तीस सेंटीमीटर। बेटा इसको अलग से भाग करके भी देख सकते हो, किसी को ऐसे नहीं आए तो ठीक है। आगे कह रहा है कि इमेजिन करना है तुम्हें, could that person pass through the door of your classroom without bending, कि वह जो आदमी है इतना लंबा है, वह क्या तुम्हारे जो तुम्हारा दरवाज़ा है उस पर बिना झुके निकल सकता है अंदर कमरे का जो दरवाज़ा है तुम्हारी कक्षा के कमरे का? तो बेटा बताओ तुम्हारे दरवाजे में से निकल जाएगा क्या? वो जो जितना लंबा आदमी है उस हिसाब से निकलेगा, तुम बताओ। नहीं, वो वहाँ से नहीं निकल सकता है ना। We will his head touch the roof of your house if he stands straight, अगर वो सीधा खड़ा हो जाए तो क्या तुम्हारे घर की छत को वो छू लेगा, कि उसका सिर छत को छुएगा? हाँ भाई बिल्कुल छुएगा, क्योंकि हमारी छतें इतनी लंबी नहीं होती जितना कि वो लंबा है, ठीक है। अब आगे अपने पास है the long and short of your family, कि तुम्हारे परिवार में कौन लंबा कौन छोटा ये पूछेगा। Who is the tallest in your family, तुम्हारे परिवार में सबसे लंबा कौन है? My father. And who is the shortest in your family, सबसे छोटा कौन है? भाई मेरी जो छोटी बहन है वो सबसे छोटी है, है ना। और मेरे पापा सबसे लंबे हो। सकता है किसी के घर में मम्मी हो, किसी के घर में दादा लंबे हो। आगे है what is the difference between their heights, उनकी हाइट्स में लंबाई में कितना अंतर है? तो बेटा लगभग फोर्टी सेंटीमीटर्स है। ये किसी का ज़्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है जो मैंने लिखा है वही लिखोगे, ठीक है। अब आगे है इंटर स्कूल स्पोर्ट्स मीट, ये मीट हो रही है तो इसमें क्या है, रेस होगी। This is a hundred metre race for girls, लड़कियों की सौ मीटर की दौड़ हो रही है। Arundhati is nearest the finishing line, और अरुंधति जो जहाँ पे लाइन ख़त्म होती है रेस की, कि वहाँ पे रेस ख़त्म हो जाएगी, उस लाइन के बिल्कुल नज़दीक है। She is about six metre from it, वो छः मीटर ही दूर है। बिहाइंड हर रेहाना, और उसके पीछे रेहाना है। Konkana and Uma are running behind Rehana, और रेहाना के पीछे कोंकणा और उमा दौड़ रहे हैं। लुक एट द पिक्चर, नीचे पिक्चर दे रखी है, उस पिक्चर को तुम्हें देखना है। To answer the question below चूज फ्रॉम दीज डिस्टेंस, और कुछ डिस्टेंसेस दे रखी हैं उनमें से चुन के तुम्हें आंसर देने। डिस्टेंस क्या है? 3, 6, 10, 15 मीटर्स, इनमें से आएगा जो भरना होगा तुम्हें। तो देखो पिक्चर में देखो तीन लड़कियां दिख रही हैं ना, दो दिख रही हैं एक साथ, एक सबसे आगे और एक बीच में। तो सबसे आगे वाली और जो रेखा है जहाँ पे देखो फ्लैग सा लगा हुआ है झंडा, वहाँ इनके बीच की डिस्टेंस क्या है? 6 है। अब ये इसके बाद में कौन दौड़ रही है? रेहाना, और उसके पीछे कोंकणा और उमा दौड़ रही हैं। तो ये हमसे पूछ रहा है कि भाई how far is Rehana from Arundhati, Rehana Arundhati से कितनी दूर है? अरुंधति सबसे आगे है ना, तो इनके बीच की डिस्टेंस क्या दे रखी है? उसमें दे रखी है, क्योंकि ये 6 है और तो इनके बीच में थोड़ा फासला है, तो ये थ्री सेंटी थ्री मीटर ही होगी यहाँ पे, है ना। और how far ahead is Rehana from Konkana and Uma, कि रेहाना कोंकणा और उमा से कितनी सेंट कितने मीटर दूर है। देखो जितनी दूरी जो फिनिशिंग लाइन है उसमें और अरुंधति में है उतना ही इसमें रेहाना में और इन दोनों में है ना। तो जो इसकी फिनिशिंग लाइन है और अरुंधति के बीच में कितने मीटर का फासला है? 6 का है ना, तो इसलिए इनके बीच में भी 6 का ही होगा। यहाँ हमने लिख दिया 6 मीटर। अब आगे अपने पास है how far are Konkana and Uma from the finishing line, कि ये फिनिशिंग लाइन से कितनी दूर हैं ये दोनों। तो देखो बेटा यहाँ फिनिशिंग लाइन में और अरुंधति में फासला है 6 का, 6 मीटर का है ना, और रेहाना में और अरुंधति में 3 का हमने अभी निकाला है, और इन दोनों में भी निकाला है 6 सेंटीमीटर का, तो इन 6 मीटर का। तो इन तीनों को हम जब जोड़ेंगे 6 जमा 3 जमा 6 तो अपना कितना आ जाएगा? 15 मीटर। तो वो फिनिशिंग लाइन से 15 मीटर दूर हैं। अब आगे कह रहे हैं कि have you heard about a 1500 और 3000 मीटर रेस। सुनी है ना कि इतने के मीटर की रेस होती हैं, तो लेकिन तुम्हें पता है कि भाई 1000 metre is equal to 1 kilometre. तो कह रहा है कि भाई ये जो फाइव मीटर, 500 मीटर डिस्टेंस हो गई वो कितनी होगी? हाफ होगी, क्योंकि 1000 मीटर, मीटर का 1 किलोमीटर होता है ना, तो 500 मीटर का कितना हो जाएगा? आधा। तो अब बता रहा है यहाँ पे पूछ रहा है हमसे in a 1500 metre race people run, कितना किलोमीटर दौड़ेंगे? तो बेटा वन एंड हाफ, क्योंकि 1000 जमा 500 जब करेंगे तो अपने पास 1 मीटर और आधा, तो वन एंड हाफ किलोमीटर आ जाएगा। और 3000 मीटर रेस में पीपल कितने किलोमीटर दौड़ेंगे? यहाँ पे 3 किलोमीटर हो जाएगा, क्योंकि थ्री थाउजेंड को जब हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो थ्री ही आंसर आएगा। ठीक है, तो बेटा ये मैं समझती हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको कुछ भी कमी लगे, कुछ समझ में ना आए तो कमेंट करके पूछ लेना। ठीक है, थैंक यू.